हेलो, नमस्कार। Adipurush Prabhas all over India में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। Prabhas की फ़ैन फॉलोइंग आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में हद से भी ज़्यादा है। हिंदी मार्केट में भी Prabhas काफ़ी पॉपुलर है, उनकी मूवी बाहुबली वन और बाहुबली टू के बाद। Adipurush को लेकर के लोगों में काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं, काफ़ी बड़ी एक्सपेक्टेशंस है। मूवी जुड़ी है Ramayna से और Adipurush इसी को लेकर के काफ़ी चर्चाओं में है। Prabhas कहीं ना कहीं साउथ से तो बड़े स्टार हैं ही हैं, लेकिन नॉर्थ से KirtiSanon भी इस मूवी में हमें देखने को मिलेगी। या हम सीधी भाषा में कहें तो तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री से Prabhas और बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री से KirtiSanon हमें देखने को मिलेगी। बड़ी मूवी है, बहुत बड़ा बजट है, 500 करोड़ प्लस मूवी का बजट है। जब इतने बड़े बजट की मूवी कभी भी रिलीज़ हो तो नंबर वन बात होती है कि नंबर ऑफ़ स्क्रीन्स कितने मिलेंगे और नंबर टू बात होती है कि लोगों को मूवी कितनी पसंद आएगी। नंबर ऑफ़ स्क्रीन्स कितने पे रिलीज़ किया जाएगा वो तो आने वाले समय में पता चलेगा, लेकिन ट्रेलर्स की अगर हम बात करें तो अभी से अंदेशा लग रहा है या फिर हम कह सकते हैं कि आइडिया सा हो रहा है कि लोग मूवी को बहुत पसंद करने वाले हैं, क्योंकि ट्रेलर को लोगों ने पसंद किया है। Adipurush की स्टोरी लोगों ने Ramayna की स्टोरी बहुत बार देखी है, उसी पे ये बेस्ड होने वाली है। फ़र्क कितना होगा कि इस बार Adipurush के जो डायरेक्टर है ओम रावत, उन्होंने इस स्टोरी को एक बड़े ग्रैंड विजन के साथ बनाने की कोशिश की है, अच्छे वीएफएक्स के साथ बनाने की कोशिश की है। मेकर्स कहीं ना कहीं इस मूवी को लेकर के अपना तन मन धन पूरा उन्होंने इस मूवी के लिए न्यौछावर कर दिया है, वो हमें ट्रेलर से भी देखने को मिलता है। ओम रावत काफ़ी अच्छा डायरेक्टर हैं, हमने उनकी मूवी पहले भी देखी है। अब Adipurush के बारे में बात करें तो पहले डे की ओपनिंग के बारे में इस वीडियो में बात करूंगा। अभी तक तो हमें पता है कि पहले डे की ओपनिंग अगर हम बॉलीवुड की बात करें तो पठान शायद नंबर वन पे है, जिसने लगभग लगभग 47 से 50 करोड़ के आसपास की ओपनिंग ली थी। पठान में क्योंकि शाहरुख खान थे और शाहरुख खान का जो क्रेज़ है दर्शकों में, बॉलीवुड मार्केट में, वो तो शायद मुझे नहीं लगता कि Prabhas से बीट कर पाएंगे, क्योंकि शाहरुख खान I mean वो बहुत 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 ही बड़े स्टार हैं। I think उतना कहीं ना कहीं मैच करना Prabhas के लिए मुश्किल ज़रूर होगा। लेकिन अगर हम बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो Prabhas पहले दिन में बॉलीवुड मार्केट से मुझे लगता है 30 से 40 करोड़ का कलेक्शन ज़रूर करेंगे। और जहाँ पे उनकी टेरिटरी है यानी कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, यानी कि तेलुगु की मार्केट जो है, वहाँ से मुझे लगता है कि Prabhas रिकॉर्ड ब्रेकिंग नंबर पहले दिन में लेकर के आने वाले हैं। और नेट कलेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो 40 करोड़ के आसपास हो सकता है 35 से 40 करोड़ का नेट कलेक्शन जो है वो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से हो जाए। अदर स्टेट्स की अगर मैं बात करूँ, तमिलनाडु, केरला और अदर स्टेट्स, तो वहाँ से मुझे लगता है कहीं ना कहीं मूवी को सात, आठ या दस करोड़ के बीच में कलेक्शन देखने को मिलेगा। देखिए ऑल ओवर इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो मूवी का जो नेट कलेक्शन है वो मुझे 90 करोड़ के आसपास जा, जाता हुआ नज़र आता है। पॉजिटिव रिव्यूज़ मिलते हैं, मूवी एक्स्ट्राऑर्डिनरी शाम के नाइट के शोज़ करती है, तो हो सकता है मूवी 95 से 100 करोड़ के आसपास भी जाए। पहले दिन का कलेक्शन वर्ल्ड वाइड की अगर मैं बात करूँ तो डेफिनेटली मूवी जो है कमाल करेगी और मूवी का कलेक्शन जो है 130 करोड़ के आसपास रह सकता है और उससे भी ज़्यादा जा सकता है। तो जैसे मैंने कहा, क्या शाहरुख खान की मूवी पठान का पहले दिन का रिकॉर्ड ये मूवी तोड़ पाएगी बॉलीवुड में, हिंदी मार्केट में? तो अभी तो नहीं, आ, लेकिन अगर हम all over all over life time collection की बात करें तो मुझे लगता है कि पठान मूवी को आ, पीछे कर पाना वैसे तो आई I mean mean, आने वाले दो साल तीन साल के लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन क्योंकि Prabhas जो मूवी लेकर के आ रहे हैं Adipurush, उसकी स्टोरी ही कुछ ऐसी है कि ऑडियंस, मास ऑडियंस खास करके मूवी के साथ ऑटोमेटिकली जुड़ती जाएगी, क्योंकि मूवी के साथ, इसकी स्टोरी के साथ काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं ऑटोमेटिकली काफ़ी हज़ारों सालों से। तो वो हमें पता है कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जिस तरह से स्टोरीज़ सुनते आ रहे हैं Ramayna की, देखते आ रहे हैं, वो कहीं ना कहीं लोगों के अंदर एक जिज्ञासा रखता है कि हाँ भाई अब ये स्टोरी हमें कैसे देखने को मिलेगी, जब Prabhas मूवी में आए तो वो कैसे राम दिखेंगे। तो ये ही मुझे लगता है कहीं ना कहीं इस मूवी को बहुत बड़े नंबर्स लेने में हासिल करेगी और अगर पॉजिटिव रिव्यूज़ भी रहते हैं तो ये मूवी तो और भी बड़ा कमाल करेगी। ओवरऑल यही कहूँगा कि मूवी के चांसेस पहले दिन में डेढ़ सौ करोड़ करने के हैं और 125-130 करोड़ का मुझे लगता है कि डेफिनेटली मूवी वर्ल्ड वाइड में कलेक्शन करेगी करेगी। क्या मूवी पहले दिन में 200 करोड़ जा सकती है? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ, क्या इतना बड़ा चमत्कार ये मूवी कर सकती है या फिर नहीं। धन्यवाद।